आप सभी का मेरे YouTube channel fine art wala में स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में चर्चा करेंगे कि जिन छात्रों ने महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ में BFA एंट्रेंस का फॉर्म अप्लाई किया है तो उनको प्रिपरेशन कैसे करना है, थ्योरी का प्रिपरेशन कैसे करना है, प्रैक्टिकल का प्रिपरेशन कैसे करना है, थ्योरी का पेपर किस टाइप का आता है, किस टॉपिक को आप पढ़ें कि आपका थ्योरी एग्ज़ाम क्वालिफाई हो सके, किस बुक को पढ़ना होगा, तो इस पर चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ में BFA theory का सिलेबस क्या है, इस पर चर्चा करेंगे। किस किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और उस टॉपिक को कैसे पढ़ना है, आपको किस बुक से पढ़ना है, उसको भी हम बताएंगे कि किस बुक को आप पढ़ के बहुत ही अच्छा मार्क्स ला सकते हैं आप थ्योरी एग्जाम में। तो महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ में BFA का जो सिलेबस है क्या क्या है, क्या क्या टॉपिक है, तो प्रागैतिहासिक कला से आधुनिक कला का इतिहास, इसको आपको पढ़ना होगा। सिंधु सभ्यता पढ़ना होगा, मौर्य काल, शुंग काल, कुषाण काल तथा गुप्तकालीन पल्लव, चोल, चालुक्य, राष्ट्रकूट, मुगल, जैन, पहाड़ी, राजस्थानी शैली, कंपनी शैली, बंगाल स्कूल, समकालीन कलाकार, ग्रुप तथा तकनीकी सिद्धांत इत्यादि। यूरोपीय कला भी पढ़ना होगा आपको, वेस्टर्न आर्ट जो है कि प्रागैतिहासिक कला से आधुनिक कला का इतिहास, मिस्र, मेसोपोटामिया, ग्रीक, गोथिक, रेनेसा, वर्सेक, रोकोको, प्रभाववाद, घनवाद, फाववाद, दादावाद, अमूर्त एवं तकनीकी सिद्धांत, चित्रकला, व्यवहारिक कला, मूर्तिकला इत्यादि। यानी कि आपको इस टॉपिक को पढ़ना होगा। तो किस बुक से आप पढ़ें कि आपका अच्छा जो है कि मार्क्स आ सके थ्योरी के एग्जाम में। आपको बता दें कि किस बुक से आपको प्रिपरेशन करना है और ये टॉपिक आपके किस बुक में दिए गए हैं, कैसे आपको प्रिपरेशन करना है। तो सबसे पहले आप लोग इस सिलेबस को कंप्लीट करें, किस बुक से पढ़ें आप कि आपका जो इस सिलेबस में टॉपिक दिए गए हैं उसको तैयार कर सके और आप थ्योरी में अच्छा मार्क्स ला सके। तो ये है आपकी बुक जो है कि history of Indian art, class twelfth की है ये, history of Indian art, full marks की ये बुक है। एनसीईआरटी की बुक पढ़ सकते हैं। भारतीय कला का इतिहास क्लास ट्वेल्थ की एनसीईआरटी की बुक है, इसमें राजस्थानी, पहाड़ी, मुगल, दक्कनी सब दिया गया है। जो कि भारतीय मूर्तिशिल्प एवं स्थापत्य कला, मीनाक्षी काशीवाल भारती का ये बुक है, जिसमें आपका दिया गया प्रागैतिहासिक काल है, मौर्य काल, शुंग काल, मौर्य काल, ये सब दिए गए हैं। तो इन बुकों को आपको पढ़ना होगा। और जैसा कि पिछले साल 2022 में महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ में जो BFA theory का पेपर था, वो लगभग ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन जो है कि BHU का जो प्रीवियस ईयर का पेपर है उसको भी आप रिवाइज कर लें।
और महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ का जो BFA का थ्योरी का जो पेपर है 2022 का, वो हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया, तो आप लिंक को ओपन करके आ, पेपर को सॉल्व कर सकते हैं। ये हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। टाइमिंग रहेगा दो घंटे, दो घंटे टाइम, और मार्क्स रहेगा आपका 200 नंबर का मार्क्स है। निगेटिव मार्किंग नहीं होगा, अगर आप किसी क्वेश्चन का गलत जवाब देते हैं तो आपका नंबर नहीं कटेगा। आप सभी को बता दें कि ये जो थ्योरी का पेपर होगा आपको पूरा का पूरा आप लोग अटेम्प्ट कर सकते हैं। समय भी बहुत है, दो घंटा टाइमिंग है। अगर आपको कोई क्वेश्चन अगर नहीं भी आ रहा है तो उसको भी अटेम्प्ट करिए, क्योंकि गलत करने पर नंबर नहीं कटेगा। अगर बाई चांस अगर सही हो जा रहा है तो आपका मार्क्स मिल सकता है। इसलिए आप पूरा का पूरा हंड्रेड का हंड्रेड क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए, ताकि आपको अगर कोई क्वेश्चन सही हो जा रहा है तो आपका मार्क्स मिलेगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें, ताकि आपको BFA एंट्रेंस से संबंधित पूरी जानकारी मिल सके। धन्यवाद आप सभी का।